नमस्कार दोस्तों, आप हैं अपनी ही good living channel पे और भाई आज का जो प्लांट है वो बहुत खूबसूरत प्लांट है। आ, सबसे बड़ी बात दोस्तों, बहुत इजी टू ग्रो प्लांट है और मोस्टली garden में वो होता भी होगा। और लेकिन कई बार क्या होता है ना कि ज़्यादा गर्मी के कारण इसके प्लांट ख़राब हो जाते हैं या अच्छी फ्लावरिंग नहीं कर पाते। तो आज बात करते हैं दोस्तों जैस्मिन के प्लांट के ऊपर, जिसको कि Crepe jasmine भी बोल देते हैं और वैसे हम हिंदी भाषा में दोस्तों इसको बोलते हैं चांदनी के पौधे। तो चांदनी का जो प्लांट है वो दोस्तों खूबसूरत होने के साथ साथ हमेशा आपके garden में रहने वाला है। धूप को अच्छा पसंद करता है ये। और सबसे बड़ी बात, चाहे आप इसको क्यारी में लगाओ मतलब ज़मीन में लगाओ, या आप इसको लगाओ गमले में, दोनों ही तरीके से इसके प्लांट बहुत खूबसूरत लगती हैं। और सबसे बड़ी बात तो ये है दोस्तों, कोई इतनी कोई खास केयर भी नहीं मांगते ये प्लांट जो हमारे evergreen plants होते हैं। लेकिन हाँ, फिर भी हम सोचते हैं कि हमने गमलों में मिट्टी भर रखी है तो किसी भी तरीके से इनकी जो न्यूट्रिशनल वैल्यू है उसमें कोई कमी ना आए, तो उस लिहाज से फिर हम खाद वगैरह अवेलेबल करते हैं ताकि किसी चीज़ की कोई कमी ना हो हमारे पौधों को। अगर ज़मीन में लगाओ तो तो देखो कोई चिंता की बात नहीं होती। Plants की जो रूट होती है ना, अपने आप से ही वो ज़मीन में से जो भी उनको न्यू, न्यूट्रिशन चाहिए होता है वो ले लेती हैं। लेकिन गमले में क्या होता है, लिमिटेड मिट्टी होती है, अब वो कहाँ से ले, फर्शों पे हमने पौधे रखे होते हैं, तो उसके लिए हम थोड़ी सी केयर इसलिए करते हैं कि ताकि हमारे प्लांट को किसी भी तरीके से किसी भी चीज़ की कमी ना महसूस हो। हम पानी भी अच्छे से देते हैं, अच्छी खासी जगह पे रखते हैं जहाँ उसे रखना चाहिए, लेकिन बीच बीच में हम इन चीज़ों के भी अवेलेबिलिटी देखते हैं कि हमारे पास हो, नहीं हो तो फिर हम घर से जुगाड़ कर लेते हैं। तो आइए दोस्तों बात करते हैं इस पिन व्हील फ्लावर प्लांट की, जिसको कि पिन व्हील फ्लावर भी बोल देते हैं क्योंकि इसके जो फूल हैं वो पहिए के तरीके से होते हैं। और सबसे बड़ी बात ये है दोस्तों कि कई बार ऐसा होता है कि गर्मियों में ना इसके प्लांट ख़राब हो जाते हैं, तो उसके लिए आपने क्या करना है, जैसे कि मैं बार बार बताती हूँ, मैंने भी Plants ग्रुप में रखे हुए हैं और सारे हेल्दी चल रहे हैं, आप देख रहे हो, और अच्छे ग्रो भी कर रहे हैं, फूल भी आ रहे हैं। इसके ऊपर काफ़ी कमेंट आ रहे थे और मोस्टली दोस्तों कमेंट इसलिए भी आ रहे थे, सबके garden में होता है ये कॉमन सा प्लांट है, तो इन पौधों को तो बिल्कुल भी ख़राब देखो होना नहीं चाहिए और हमारी गलती की वजह से तो बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। तो बस आपने यही करना है कि जो मैं बार बार कहती रहती हूँ कि Plants को बचाने के लिए गर्मी से आपने ग्रुप बना के रखने हैं। आगे तो फिर मौसम ठीक आ ही जाएगा, बरसात का आ जाएगा, फिर तो प्लांट अपने आप ही एडजस्ट कर लेंगे। लेकिन फ़िलहाल इतनी गर्मी में आपको यही करना चाहिए, बस प्लांट का ग्रुप बना के रखें और इससे क्या होता है कि एकदम से ना जो सनलाइट होती है या गर्म, गर्माहट होती है मौसम की, एकदम से एक पर्टिकुलर प्लांट पे स्ट्राइक नहीं करती, वो डिवाइड हो जाती है। इसलिए हमारे प्लांट सारे के सारे खराब होने से बच जाते हैं। तो एक अगर प्लांट अकेला रखा होगा तो देखो सारी गर्मी वो झेले, झेलेगा चारों तरफ़ से, है ना? और ग्रुप बना के Plants होंगे तो वो जो फिर वो गर्माहट है वो डिवाइड हो जाएगी और एक दूसरे को सेव भी करेंगे। तो सबसे बड़ी बात तो यही है। अब आते हैं इसकी सोइल के ऊपर। सोइल दोस्तों इसको अच्छी थोड़ी सी बंधी हुई पसंद है, क्योंकि अगर आप फुली ड्रेनेज सोइल बना दोगे, इसकी पोरस मट्टी बना दोगे तो एकदम से पानी ड्रेन आउट हो जाएगा, जो कि इसको नहीं है पसंद। इसको थोड़ा सा पानी का रुकना पसंद है। और दोस्तों जो भी मैं बातें बोलती हूँ ना, अपने एक्सपीरियंस से बोलती हूँ, हर प्लांट के साथ कुछ वक्त गुजारने के बाद और तब मुझे लगता है कि हाँ ये बात शेयर करने लायक है, तभी मैं आपको बताती हूँ। तो जैसा कि मैं देखती हूँ इस प्लांट के साथ कि पानी जल्दी से एब्जॉर्ब कर लेता है, ये पानी से अच्छा चाहिए, सूरज की रोशनी भी चाहिए, लेकिन जब ज़्यादा ही टेम्परेचर हाई हो जाए तो भाई देखो फिर तो पौधों को बचाना बनता है, भले ही कितने समर के एवरग्रीन पौधे हैं ये। और ये पेरिनियल प्लांट है दोस्तों, सबसे बड़ी बात है, पेरिनियल Plants वो होते हैं जो हमेशा आपके garden में बने रहते हैं। तो ये सारी चीज़ें तो होगी कि आपने सोइल कैसी बनानी है, सनलाइट भी अगले को पसंद है और पानी भी अच्छा खासा पसंद है इसको। अब आते हैं दोस्तों इसके रख रखाव के ऊपर। तो जितनी दोस्तों इन एवरग्रीन पौधों की जो पेरिनियल प्लांट है हमारे, जब आपको लगे कि इनकी ग्रोथ नहीं हो रही है या अब ये थोड़ा रेस्ट पे हैं, तब आप इनकी कटाई छटाई करते हो ना, इनको ओवरवेट होने से बचाते हो, तब ये जब इनका growing का टाइम आता है ना तो ये बहुत अच्छे से ग्रो करते हैं। अगर आप प्लांट को ऐसे ही छोड़ दोगे, चाहे वो ग्रो कर रहा है नहीं कर रहा है, ऐसे ही है, तो फिर आपका प्लांट इतना सुंदर देखने में नजर नहीं आएगा। अगर आप टाइमली इसकी कटाई छटाई करते हो, सभी पौधों की, इसकी नहीं बात करी मैं, तो पौधों की रंगत ही अलग होगी, नए नए पत्ते निकलेंगे, नई नई शाखाएँ निकलेंगी, उन पे नई नई बंच बनेंगी फूलों की, तो वो देखने में ज्यादा खूबसूरत लगेगा, बजाय कि एक पुराना सा पौधा चलता चला आ रहा है बेचारा, हो रहा है नहीं हो रहा है। तो उसकी बजाय अगर आप कटाई छटाई करते हो ना प्लांट की तो ज्यादा अच्छी है। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, जो भी आप कटाई छटाई करोगे इसकी, उसके बाद जो आपकी स्टेम्स होती हैं उनको भी आप नए प्लांट बनाने के लिए ग्रो कर सकते हो। तो इसकी कटिंग आप किसी भी मौसम में लगा सकते हो, बहुत जल्दी इसके प्लांट तैयार हो जाते हैं, कोई ऐसी चिंता की बात नहीं है। और बहुत आसानी से उगने वाला पौधा है दोस्तों। और जो ये पौधा आप देख रहे हो ये भी मैंने कटिंग से ही उगा रखा है और मैंने आपको इसकी कटिंग भी लगा के दिखाई थी। तो ये थोड़ा सा अच्छा फैल गया था, फिर मुझे इसे नया गमला देना पड़ा क्योंकि इसकी जड़ें अच्छी खासी बन गई थी। और जिसकी ना बने तो भाई वो पहले एक बार पानी में इसको उगा के आ, मतलब इसकी जड़ें बना के फिर आप ट्रांसप्लांट कर दो। और जिसका हाथ साफ है वो सीधा सोइल में लगा दो। तो बहुत आसानी से उगने वाला पौधा है, बहुत सुंदर है। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, जब हमारी कटिंग चलती है ना कोई भी, तो हमें बहुत खुशी होती है। खुशी इसलिए होती है कि आ, देखो एक तो हमने वो ब्रांच जो काटी है वो फेंकनी थी, उससे अगर हम नए नए प्लांट बना लेते हैं तो नए नए प्लांट आपके garden में मल्टीप्लाई होती हैं। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, हमें बहुत सेटिस्फेक्शन मिलता है कि हाँ हम भी कुछ प्रोडक्टिव हैं, कुछ नया कर सकते हैं। एक कटी हुई ब्रांच को हम नया जीवन दे रहे हैं तो बड़ी एक अच्छी साइकोलॉजिकली रिलैक्सेशन होती है कि हमने एक नया पौधा अपने आप से बनाया है, जो कि वैसे भी हमने फेंकना ही था, है ना। और जब नए नए Plants आप बनाते हो तो बहुत अच्छा लगता है दोस्तों। और उस रिलैक्स के कंपैरिजन में मुझे नहीं लगता कोई भी और चीज़ें हमें सेटिस्फाई कर सकती हों जब हम किसी चीज़ को नया जीवन देते हैं। तो मुश्किल नहीं है किसी भी चीज़ को ग्रो करना, एक आपको तरीका आना चाहिए। तो आज का जो प्लांट है अब आपको समझ में आ गया होगा। और भी फूल देख लो जो garden में खिले हुए हैं। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, जिसके फूल नहीं खिल रहे हैं किसी भी पौधे के, चाहे वो चांदनी का है या कोई और भी है garden में, तो आप थोड़ा सा विनेगर पानी में मिला के वो डाल दिया करो सोइल में। घर में लस्सी होती है, है ना, कई बार वो खट्टी हो जाती है, हमारे काम की नहीं होती, वो पानी में मिक्स करके डाल दिया करो। और और कुछ नहीं है तो फिटकड़ी होती है घर में, उसका थोड़ा सा, उसको थोड़ा सा कूट के पानी में मिक्स करके डाल दो तो फिर फूल खिलने शुरू हो जाते हैं। कई बार ऐसा होता है ना, हमारी सोइल एसिडिक नहीं होती और फूल नहीं खिल पाते, तो इससे क्या हो जाएगा कि आपकी सोइल एसिडिक हो जाएगी। और जब भी आपको टाइम मिले या खाद अवेलेबल हो जाए तो खाद भी डाल दिया करो। और नहीं भी खाद अवेलेबल होती तो वही चाय तो देखो मैं बार बार कहती हूँ सबके घर में बनती है, उससे तगड़ी कंपोस्ट तो कोई नहीं है। उसके बाद तो आपको सोइल में कोई एसिडिक चीज़ भी नहीं मिलानी पड़ेगी, क्योंकि चाय पत्ती की जो खाद होती है अपने आप में ही एसिडिक होती है, उससे अपने आप ही फूल खिलते हैं। और जो पौधे आपके शेड वाले भी हैं ना, उनके लिए भी बहुत अच्छी है वो। पौधों का हरा रंग मेंटेन रखने के लिए, फूल वाले पौधों के लिए, फूल खिलाने के लिए, गुलाब के लिए बहुत अच्छी है आपकी चाय पत्ती की खाद। और चाहे आप ग्रीन टी बनाते हो, चाहे आप सिंपल दूध वाली बनाते हो, दूध वाली है तो अच्छे से धो के डाल दो, अदरक वगैरह निकाल के, और ग्रीन टी को तो भाई ऐसे ही डाल दो। तो किसी भी तरीके से आप तैयारी कर सकते हो खाद के लिए। अगर आपको नहीं अवेलेबल होती तो घर से ही बहुत सारी चीज़ें निकल आती हैं, ऐसी कोई चिंता की बात नहीं है। तो बस चांदनी का प्लांट दोस्तों बहुत खूबसूरत प्लांट है। अगर आपके पास नहीं है तो आपको उगाना चाहिए, और है तो उसको मल्टीप्लाई करना चाहिए, उसकी कटिंग लगा लगा के, फिर आपको कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा और आपके नए नए प्लांट भी तैयार हो जाएंगे। तो उम्मीद है आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, और मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। और खूब अच्छे प्लांट हो रहे हैं बारिश के बाद, सुंदर लग रहे हैं सब। बारिश के बाद तो वैसे ही खिल जाते हैं पौधे। बस thank you very much, take care.